हरे धनिय की पत्तियां और बीज दोनों ही खाने का स्वाद बड़ा देते हैं खाने में बले ही मिच मसाला ना हो लेकिन अगर धनिया पत्ति से गानिश की जाए तो उसकी खुबसूरती और स्वाद में चार चांद लग जाते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि थनिया सिर्फ खाने की खूपसूरती और सुवाद ही नहीं बढ़ाता बलकि इसका पानी आपके सुवास के लिए बेहत गुनकारी है धनिये के पानी में पोटाशियम, कैलशियम, बिटामिन, सी और मेगनेशियम भरपूर मातरा में पाया जाता है और ये सभी तत्व बीमारियों को कोसो दूर रखते हैं धनिये का पानी पीने के डेहरों फैदे हैं जिन में से कुछ के बारे में हम आपको बताएंगे चलिए देखते हैं धनिया खाने के क्या क्या फायदे होते हैं वजन कम करने में असरदार अगर आप वजन कम करना चाहते हैं तो धनिये के बीज का इस्तमाल करने से फायदा होगा इसके लिए आप तीन बड़े चमच धनिये के बीज एक गिलास पानी में उबालें जब पानी आदे से कम हो जाए तो इसे छान लीजिए इस पानी को रोजाना दो बार पीने से बजन गटने लगेगा कॉलेस्टरॉल से चुटकारा दनिये में ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो शरीर से कॉलेस्टरॉल कम कर उसे कंट्रॉल में रखते हैं जिसज के अनुसार अगर किसी को हाई कॉलेस्टरॉल की शिकायत है तो उससे धनिये के बीज उबाल कर उस पानी को पीना चाहिए बगाए पेट की बीमारियां अगर आपको पेट से संबंदित कोई समस्या है तो दो कप पानी में धनिये के बीज, जीरा, चाय, पत्ती और शकर डाल कर अच्चे से मिला लें इस पानी को पीने से ऐसे जिटी में आरा मिलता है पेट में दर्द होने पर आदा गिलास पानी में दो चम्मच धनिये के बीच डाल कर पीने से पेट दर्द से रहात मिलती है बड़ाए डाइजेक्शन, हरा धनिये पेट की समस्याओं को दूर कर पाचन शक्ती बढ़ाता है दनिये के ताजे पत्तो को छाच में मिलाकर पीने से बदहजमी, मतली, पेचिस और कुलाइटिस में आराम मिलता है डाइविटीज से आराम दनिये को मदू में नाशी यानि की डाइविटीज को दूर भगाने वाला माना जाता है इसका पानी पीने से खून में इंसूरीन की मातरा नियतित रहती है नकसीर की दवा हरे ताजे धनीय की लगभग 20 गराम पत्तियों के साथ चुटगी भर कपूर मिला कर पीज ले और रस छान ले इस रस की दो बूदे नाक के छेदों में दोनों तरफ टपकाने से और रस को माते पर लगा कर हलका हलका मलने से नाक से निकनने वाला खून बंद हो जाता है आखों के लिए धनीय के बीज आखों के लिए भी फायदे मंद हैं धनीय के थोड़े से बीज पूट कर पानी में उबालें इस पानी को ठंडा करके मोठे कपड़े से चान लें और इसकी दो बूदे आखों में टपकाने से जलन, दर्द और पानी गिरना जैसी समस्याएं दूर होती हैं दूर होगी प्रेट्स की प्रॉबलम, धनीय महलाओ में प्रेट्स समबंदी समस्याओं को दूर करता है अगर प्रेट्स हादन से जादा हो तो आदा लीटर पानी में लगबग 6 ग्राम धनीय के बीज डाल कर खौलाएं इस पानी में चीनी डाल कर पीने से फायदा होगा मुहासो का रामबान इलाज धनीय तवच्चा के लिए भी फैदे मंद है धनीय के जूस में हल्दी पाॉडर मिला कर चहरे पर लगाएं और कुछ देर वाद धोलें दिन में दो बार इस लेप का इस्तिमाल करने से बहुत जल्दी मुहासो और दागधबों से शुटकारा मिलेगा और चहरे की सुन्दरता भी बढ़ेगी घमोरिया होने पर धनीय के पानी से नहाना चाहिए जलन से रहत अगर आपको पेशाम में जलन होती है तो धनीय के पत्तों का पानी पीने से आराम मिलेगा धनीय के बीजों को भिगो कर पीस कर उसका पानी तयार कर लें इस पानी को पीने से शरीर के दहर खास कर पैरों की जलन में फैदा होता है विवर्स आज के वीडियो में इतना ही फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ विवर्स आपको हमारा वीडियो कैसा लगा हमें नीचे कॉमेंट में जरूर बताएं